हेलो व्यूवर्स मैं हूँ सर्टिफाइड कराटे ब्लेक बैल्ट एन फिटनेस ट्रेनर संजय वजन कम करने के लिए आम तोर पर दारना है कि आपको अपनी प्लेट से हर उस चीज को निकाल फेकना होगा जो जायकेदार और बहुत इस्वादिस्ट है लेकिन आप दुखी मत होईए ऐसा बिलकुल नहीं है माना कि वजन कम करना ज़रा मुश्किल है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आपको अपनी पसंद का हर खाना छोड़ना होगा आपको बस इत्ता सा करना है कि अपनी पसंद में अपनी थोड़ी से समझ जोड़नी है बस अपने unhealthy खाने को या trans fat को प्रोटीन से बरपूर खाने में बदलना होगा आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि बजन कम करने में प्रोटीन का बहुत बड़ा रॉल होता है हाई प्रोटीन फूड आपकी एपेडाइट को बेतर करने वाले हार्मोन्स GLP-1, PYY और CCK बनाने में मददगार हैं अगर आप अपनी डाइट में भरपूर प्रोटीन लेते हैं तो प्रोटीन भूग का एहसास करने वाले हार्मोन्स ग्लेसिन को भी कम करता है इस तरह प्रोटीन वजन कम करने में मददकार साबित होता है तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आप अपने अनहल्डी फूड को हल्डी फूड में कनवर्ड कैसे कर सकते हैं और उस खाने से आप वजन कम कैसे कर सकते हैं चावल के साथ टोफू को खाना जी हाँ दोस्तो आम तोर पर बोला जाता है कि जिने वजन कम करना है उन्हें चावल नहीं खाने चाहिए लेकिन दोस्तो आप टोफू को चावल में डाल कर फ्राइड राइस बना सकते हैं टोफू पनीर का एक बहतरीन सोर्स है टोफू महज प्रोटीन से बरपूर नहीं है इसमें केल्चम और आईरन भी बरपूर मात्रा में होता है अगर आप चावल के साथ टोफू मिला कर खाते हैं तो वो चावल आपको नुक्सान नहीं करेंगे क्योंकि उसमें प्रोटीन की मात्रा बढ़ जाएगी और प्रोटीन वजन कम करने में मददगार होता है तो दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं ओट्स उत्तपम की उत्तपम एक फटाफट तेयर हो जाता है उत्तपम को आप ब्रेकफास्ट लंच या ब्रंच टैम में भी बनाकर खा सकते हैं जितना खाने में स्वाधिष्ट होता है उतना ही हेल्दी भी होता है तो इसे एक बार संडे नास्ते में ओट्स उत्पम की बहतरिन रेसिपी ट्राय कर सकते हैं तपम, खाने में तो स्वाधिष्ट होते ही हैं, साथ ही प्रोटीन से बरपुर होते हैं, जो वजन कम करने में सहायटा करते हैं एक्स्ट बात करते हैं पालक दाल फुलाव की जी हाँ दोस्तो अगर आपको फुलाव करने का शोख है तो उससे भी आप वजन कम कर सकते हैं उसके लिए आपको बस इतना सा करना है कि फुलाव बनाते समय उसमें तरह तरह की दालें और तरह तरह की सबजियों को एड करना है खरी सबजियों में आप पालक भी डाल सकते हैं पालक दाल फुलाव काफी अच्छा विकल्प है यहाँ आपके लिए आईरन, मिनरल्स, प्रोटिन वाला आहर साबिद होगा तो दोस्तों आपने जान लिया कि आप अपने unhealthy food को healthy food में कैसे बदल सकते हैं और अपना वज़न आसाने से कैसे कम कर सकते हैं बस आपको एक चीज़ का जान रखना होगा दोस्तों कि अपने सारे दिन की जो calories है वो 500 calories के आसपास रहनी चाहिए तो आप जरूर वज़न कम कर लेंगे आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा अगर आप कुछ कहना चाते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें उसके पास में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दें जल्द मिलते हैं नए वीडियो के साथ में Thank you so much